Corona महामारी के कारण लगाई गई पाबंदी में छूट देते हुए मिशन बिगिन अगेन के अंतर्गत परिवहन व्यवस्था को पटरी पर लाने के निर्देश जारी किए गए हैं, जिसके चलते अब बिना मास्क के आपली बस में प्रवेश नहीं मिलेगा। मनपा ने यह निर्देश जारी किया है, जिसके चलते चालक कंडक्टर पर भी नियम लागू किया गया है।
Corona महामारी के कारण लगाई गई पाबंदी में छूट देते हुए मिशन बिगिन अगेन के अंतर्गत परिवहन व्यवस्था को भी पटरी पर लाने के निर्देश जारी किए गए हैं। यहाँ तक कि मनपा की आपली बस का भी संचालन शुरू होने को अब एक माह से अधिक का समय हो गया, किंतु बसों में यात्रा के दौरान नियमों का पालन सुनिश्चित करने के लिए परिवहन समिति अब नींद से जाग रही है। इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि शहर में corona मरीजों की संख्या लगातार कम होने के इस दौर में समिति के सभापति बाल्या बोरकर की ओर से बिना मास्क आपली बस में प्रवेश नहीं देने के निर्देश जारी किए गए। उन्होंने कहा कि corona संक्रमण रोकने के लिए सुरक्षा के उपायों और नियमों का पूरी तरह से पालन होना चाहिए। बोरकर ने कहा कि चालक और कंडक्टर को भी मास्क लगाना अनिवार्य है। ऐसा नहीं होने पर उन पर सौ रुपए का जुर्माना ठोकने के निर्देश भी परिवहन विभाग को दिए। आपली बस के ड्राइवर, कंडक्टर, चेकर्स को गणवेश पहनना भी अनिवार्य किया गया है। अतः सभी कर्मचारियों को गणवेश उपलब्ध कराने के निर्देश संबंधित कंपनियों को दिए गए हैं। आपली बस की आय को बढ़ाने के संदर्भ में उन्होंने कहा कि corona के कारण मनपा की आय पर काफी विपरीत असर पड़ा है। इन परिस्थितियों में आपली बस द्वारा आय बढ़ाने की जिम्मेदारी चेकर्स और कंडक्टर्स पर है। सभी को जिम्मेदारी पूर्वक कार्य करने की अपील भी उन्होंने की। उल्लेखनीय है कि मनपा की सेवा से सेवानिवृत्त हुए रविंद्र पागे और अरुण पिपरुड़े को परिवहन विभाग ने पुनः सेवा में शामिल किया गया है। दोनों का कार्यालय के बाहर निकलना संभव नहीं होने के कारण अब उनकी एक समिति का गठन कर किसी भी तरह की कार्रवाई होने के बाद दोषियों की सुनवाई के लिए दोनों अधिकारियों की एक समिति का गठन किया गया। कैमरा पर्सन मोनू खान के साथ संजय मेरे, INBCN news, nagpur.